हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए जो क्वेश्चन लेकर के आया हूँ वो क्वेश्चन क्लास टेंथ की CBSE English grammar से subject-verb concord के क्वेश्चंस लेकर के आया हूँ। इसमें बेसिकली हम लोग जो है पहला क्वेश्चन देखते हैं कि पहले क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है। तो पहला क्वेश्चन जो हमारे पास है वो ये है, आपके सामने दिख रहा है, आप देख रहे हैं चूज द करेक्ट verb, आपको करेक्ट वाला चूज करना है to complete these sentences. The team dash ready for the match. अब आपके पास ऑप्शन है वाज, आर, वर, बी। तब तक आप बताइए इसका क्या आंसर सही होगा। देखिए यहाँ पर मैं ट्वेंटी क्वेश्चंस लेकर के आया हूँ, आपको मेरे साथ साथ ट्वेंटी क्वेश्चंस करने हैं और उसका आंसर्स कमेंट बॉक्स में लास्ट में राइट करना है कि ट्वेंटी में से कितने सही हुए। ठीक है, तो चलो फिर बताओ फटाफट इसका क्या आंसर होगा। तो अगर आप देखो टीम, टीम जो है एक सिंगुलर सब्जेक्ट है, ये भले ही आपको प्लूरल लग रहा होगा, ये सिंगुलर सब्जेक्ट है। तो सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ आपको सिंगुलर verb की रिक्वायरमेंट होगी, क्योंकि subject-verb concord कहता है singular subject required singular verb, plural subject required plural verb. ठीक है, तो अगर आप ध्यान से देखो यहाँ पर तो हमारे पास आर प्लूरल है, वर प्लूरल है, बी होगा नहीं, तो वाज हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका क्या है, करेक्ट आंसर है। ऑप्शन नंबर ए इसका क्या है, करेक्ट आंसर है। ठीक है, तो ये रहा आपका आंसर, आपको कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है, पीडीएफ आपको प्रोवाइड हो जाएगा। तो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़ा आगे पीछे हो गया है, सेकंड नंबर ये रहा। ठीक है, तो सेकंड नंबर क्वेश्चन का आंसर बताइए फटाफट क्या होगा। तब तक मैं थोड़ा सा पढ़ देता हूं आपके लिए। लिखा हुआ है यहाँ पर which sentence demonstrate correct subject verb agreement. Correct कौन सा है, क्या बताना है, करेक्ट कौन सा है। The dogs barks loudly, the dog bark loudly, the dogs barks loudly, the dog bark loudly. देखो यहाँ पर ध्यान से समझना, दा दा तो सब में है, दा आपको देखने की जरूरत है नहीं, लाउडली भी सब में है, ये आपको देखने की जरूरत नहीं है। अब बात करते हैं डॉग्स, तो डॉग्स यहाँ पर प्लूरल है, यहाँ पर प्लूरल सब्जेक्ट है, यहाँ पर सिंगुलर सब्जेक्ट है, यहाँ भी सिंगुलर है और यहाँ प्लूरल सब्जेक्ट है। तो अगर आप देखो प्लूरल सब्जेक्ट को प्लूरल verb चाहिए, ये प्लूरल verb नहीं है, ध्यान रखना जिसमें एस लगा है वो सिंगुलर होता है। यहाँ पर देखो प्लूरल सिंगुलर के साथ प्लूरल verb दिया गया है जो कि गलत है, यहाँ पर सिंगुलर के साथ जो है सिंगुलर verb दिया गया है, तो ये सही है, ऑप्शन नंबर सी सही है आपका। ऑप्शन नंबर सी क्या है, सही आंसर है। तो अब आगे बढ़ते हैं, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है।
अब वापस से थ्री नंबर पर आते हैं। ये सब आपको पीडीएफ में सही मिल जाएगा, आपको नंबरिंग की चिंता करने की जरूरत नहीं है। इसमें लिखा है select the sentences with incorrect subject verb agreement. लिखा है each of the boys is playing, है ना। और इसके बाद देखो दूसरे में लिखा है some of the cakes are missing, all the apples have fallen, none of the students have arrived. तो देखिए यहाँ पर क्या है कि नन के साथ हैव लगेगा, सही उत्तर है। फिर इसके बाद में ईच के साथ इज लगेगा, सही उत्तर है क्योंकि ईच के साथ सिंगुलर लगता है। यहाँ पर आल के साथ हैव लगेगा, ये भी सही उत्तर है। यानी ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट जो है वो बी, बी इनकरेक्ट ऑप्शन है, इसलिए बी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए सम ऑफ द केक, अगर यहाँ पर एस लगा होता, ठीक है, तो हम कुछ सोच सकते थे यहाँ पर। अब यहाँ पर some of the cake are missing है, तो यहाँ पर भैया ये गलत है, इसलिए ये इनकरेक्ट हो जाएगा, ठीक है, केक्स होना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, थर्ड का ऑप्शन नंबर बी। अब आगे बढ़ते हैं, ये रहा आपका ऑप्शन थर्ड का ऑप्शन नंबर बी। सेकंड तो हमने देख ही लिया है, अब फोर्थ में चलते हैं। फोर्थ में जैसे लिखा है fill in the blanks with correct verb form. आपको करेक्ट verb फॉर्म यहाँ पर फिल करना है। लिखा है neither the cat nor the dogs happy. अब आप समझ रहे हो यहाँ पर कि नीदर द, यहाँ पर कौन सा केस बन रहा है, तो यहाँ पर देखो केस बन रहा है नीदर नॉर का, नीदर नॉर का केस बन रहा है। तो नीदर नॉर के केस में देखिए यहाँ पर ये रिक्वायर्ड करता है सिंगुलर, और कैसे रिक्वायर्ड करता है, जो पहले यहाँ पर एक सब्जेक्ट पहले है और एक सब्जेक्ट बाद में है। कैट्स सिंगुलर है और डॉग मतलब कैट सिंगुलर है और डॉग्स प्लूरल सब्जेक्ट है, क्योंकि इसमें एस लगा है। तो जब हम पहले वाले के हिसाब से लेते हैं तो यहाँ पर पहला वाला सिंगुलर है, तो पहला वाला सिंगुलर है तो इसलिए देखिए ये, ये नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। अब यहाँ पर ये इज लग गया और ये वॉज लग गया, तो करेक्ट आंसर आपका इज हो जाएगा, है ना, करेक्ट आंसर आपका इज हो जाएगा। तो right answer option number A हो जाएगा, neither the cat nor the dogs is happy. तो ये आपका करेक्ट आंसर हो गया ए। आगे बढ़ते हैं, question number five. Question number five में बोला है which sentence demonstrate correct subject verb agreement. तो कह रहे हैं कौन सा करेक्ट subject-verb agreement है, करेक्ट बताना है आपको। देखिए जहां पर होता है पेयर, आ पेयर्स डैश करके होता है, आ पेयर डैश करके होता है, तो वहां पर जो है जो आपके subject-verb agreement में लगता है वो क्या लग जाता है आपका, सिंगुलर लग जाता है, है ना। जैसे आप पेयर ऑफ है तो पेयर ऑफ शूज हो गया, पेयर ऑफ सीजर्स हो गया, पेयर ऑफ ट्राउजर्स हो गया। तो जब भी आप पेयर ऑफ लगता है तो उसके साथ सिंगुलर verb लग जाता है, सिंगुलर verb. तो ये देखिए यहाँ पर पेयर ऑफ शूज है, पेयर ऑफ शूज है, पेयर ऑफ शूज है, पेयर ऑफ शूज है। तो यहाँ तक तो आपको कुछ भी देखने की जरूरत नहीं है। यहाँ देखो लिखा है टू टाइट, ये भी देखने की जरूरत नहीं है। अब बस आप देख लीजिए कि यहाँ पर कौन सा verb रिक्वायर्ड होगा। तो सिंगुलर verb रिक्वायर्ड है, प्लूरल होगा नहीं, ये भी नहीं होगा। अब इज हो सकता है और वाज हो सकता है। Pair of shoes is too tight, pair of shoes was too tight. तो यहाँ पर हम राइट ऑप्शन बी की तरफ चले जाएंगे, ठीक है। आगे बात करते हैं, इसका ऑप्शन नंबर जो है बी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, identify the sentences with correct subject verb agreement. तो लिखा है the herd of cows is grazing in the field. अब ध्यान से देखना, यहाँ पर हेड वर्ड जो है ये कलेक्टिव वर्ड्स है, माने कलेक्टिव नाउन्स है। और जो कलेक्टिव नाउन्स होता है ना, वहां पर जो रिक्वायरमेंट होती है वो सिंगुलर verb की रिक्वायरमेंट होती है। कलेक्टिव नाउन में सिंगुलर verb की रिक्वायरमेंट होती है। तो हेड ऑफ काउज में देखेंगे तो इज लगा है, ये सिंगुलर है, ये ज़्यादातर सही उत्तर है, पर आगे देख लेते हैं। आर लगा है, ये नहीं होगा, वॉज नहीं लेंगे, वर नहीं लेंगे। देखिए वॉज भी हो सकता है, ठीक है, पर क्या है ना कि अगर मान लो इज और वाज में कंफ्यूजन हो है तो हम यहाँ पर इसको प्रेजेंट में लेकर के चल सकते हैं एज ए स्टेटमेंट। तो इसीलिए आपका जो प्रेजेंट वाला है वो अप्रोप्रिएट हो जाएगा और हमारा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है राइट आंसर है इसका। आगे बढ़ते हैं, तो ये इसका राइट आंसर है। आगे बढ़ लेते हैं थोड़ा सा। देखो आगे कह रहे हैं कि choose the choose the correct verb, यानी आपको करेक्ट verb चूज करना है इस सेंटेंस को कंप्लीट करने के लिए। Either the cats और the dogs responsible for the mess. अब ईदर और का जब केस आता है तो उसमें क्या होता है, ठीक है, ईदर आर का जो केस आता है उसमें क्या होता है, जिसको जानकारी है वो बताओ कमेंट बॉक्स में कि ईदर आर का केस क्या होता है। तो जो ईदर आर का केस होता है उसमें भी हमें किसकी रिक्वायरमेंट होती है, पहले वाले को देख करके। जैसे यहाँ पर दो सब्जेक्ट है, एक डॉग्स है और एक कैट्स है, तो हम पहले वाले सब्जेक्ट को देखेंगे। पहला वाला सब्जेक्ट जो है वो सिंगुलर है, तो यहाँ पर सिंगुलर verb की रिक्वायरमेंट होगी। तो यहाँ पर जैसे देखो आर प्लूरल है, वर प्लूरल है, है प्लूरल है, तो वाज आंसर हमारा सही हो जाएगा। अगर मान लो ज़्यादा कंफ्यूजिंग हो जाता है तो थोड़ा ध्यान से देखेंगे। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, आगे पूछा गया which sentence demonstrate correct correct subject verb agreement. All of the informations were accurate, all of the informations was accurate. आगे लिखा है all of the informations have accurate, all of the informations have been accurate. देखो यहाँ पर मैं बताता हूँ कि जब ऐसे क्वेश्चंस आए जैसे इंफॉर्मेशन तक आप देख रहे हो सब सेम सेम है तो उतना पढ़ने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। ये भी देखो इधर जो है सेम सेम है, बीन को अगर हम हटा दें तो सेम सेम है। अब आप केवल और केवल verb में कना, क्या कर लीजिए, कंपैरिजन कर लीजिए, जो verb आपको राइट लगता है आप वही आंसर राइट कर लीजिए। तो अगर आप देखेंगे ध्यान से तो ऑल ऑफ द इंफॉर्मेशंस जो होता है ऑल ऑफ द लग जाता है, तो ये जनरली क्या रिक्वायर करता है, ये रिक्वायर करता है सिंगुलर सब्जेक्ट। तो यहाँ पर देखिए ये वर जो है प्लूरल है, है प्लूरल है, है प्लूरल है, तो वाज हमारा राइट आंसर हो जाएगा, राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, तो जल्दी अब फटाफट बढ़ते हैं क्योंकि मैं सोचता हूँ आप लोगों को कम से कम टाइम में अच्छा डिलीवर करूँ। तो क्वेश्चन नंबर एट का आंसर बी हो जाएगा। नाइन में बढ़ते हैं, नाइन में लिखा हुआ है select the sentences with incorrect. देखिए आपको इस बार इनकरेक्ट बताना है, ठीक है। इनकरेक्ट वाला जब आ जाए तो थोड़ा आपको सावधानी बरतनी होगी, इसमें थोड़ी सी कॉम्प्लिसिटी आ जाती है। जैसे देखिए लिखा है मेनी, अगर मेनी आता है, many of the, much of the, some of the, none of the, है ना, तो आपने ढूंढना होगा क्या, सिंगुलर। क्या ढूंढना होगा, सिंगुलर। तो जैसे लिखा है many of the students, many of the students, तो इसमें ये जो है सिंगुलर verb लगा हुआ है, तो हमारा right answer option number A हो जाएगा। Much of the work has been नहीं होगा, ठीक है, मच आपका क्वांटिटी बताता है। Some of the cake are, अब सम लग गया तो यहाँ पर सिंगुलर होना चाहिए था। नन में जो है none of the apples have fallen, apples जो है काउंटेबल है तो यहाँ पर फिर सिंगुलर होना चाहिए था। तो यहाँ पर जो है आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number A. Option number A जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका right answer, many of the students is studying for the exam. Many से देखकर कंफ्यूज मत होना क्योंकि मेनी ऑफ द लगा है, माने जो स्टूडेंट्स हैं उनमें से मेनी, तो इसीलिए यहाँ पर जो है मेनी ऑफ सिंगुलर हो जाएगा, यानी कि सिंगुलर verb को रिक्वायर करेगा। तो आगे बढ़ते हैं, right answer option number A हो जाएगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, लिखा है fill in the blanks, fill in the blank with the correct verb form. अपने करेक्ट verb फॉर्म चूज करना है। द न्यूज शॉकिंग, अब देखना यहाँ पर जो है न्यूज है ना, न्यूज, तो न्यूज बहुत सारे लोगों को ये मालूम है कि न्यूज जो होता है वो जनरली आपका प्लूरल हो सकता है। बहुत सारे लोगों को क्या लगता है कि न्यूज जो होगा यहाँ पर वो क्या हो जाएगा, सिंगुलर हो जाएगा। पर ध्यान रखना आप, ऐसे वर्ड जो होते हैं वो सिंगुलर verb को रिक्वायर करते हैं, ठीक है। ऐसे जो सब्जेक्ट होते हैं वो क्या रिक्वायर करते हैं, सिंगुलर verb रिक्वायर करते हैं।
यानी आपको यहाँ पर सिंगुलर verb लगाने की आवश्यकता है। ठीक है, तो यहाँ पर जब सिंगुलर verb देखेंगे तो भैया आर होगा नहीं, वर नहीं होगा, बी नहीं होगा, तो यहाँ पर हो जाएगा इज। तो इज होने की वजह से ऑप्शन नंबर ए जो है वो आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो जब option number A right answer हो जाएगा तो फटाफट आगे बढ़ते हैं। आगे लिखा हुआ है choose the correct verb from the complete sentences. तो हमें करेक्ट चुनना है। टेन डॉलर्स, अब डॉलर्स देखते ही आपके दिमाग में यहाँ पर क्या घूमेगा, डॉलर्स में एस लगा है या प्लूरल होगा। पर ध्यान रखना ये कार्डिनल नंबर वगैरह में आता है, तो जब टेन डॉलर्स आ जाए, टेन किलोमीटर्स आ जाए, और तो यहाँ पर ये हो जाता है सिंगुलर verb को रिक्वायर करता है, ये आपका सिंगुलर सब्जेक्ट हो जाता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा टेन डॉलर्स का जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपके हिसाब से क्या हो जाएगा बताओ फटाफट। तो सिंगुलर देखिए यहाँ पर आर सिंगुलर है नहीं, वर नहीं है, हैव नहीं है, तो ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, राइट आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं, देखो यहाँ पे लिखा है identify the sentences with correct subject verb agreement. Correct, the jury है ना डेलीवर्स इट्स वर्डिक्ट। आप ध्यान से देखना, आप जूरी, जूरी मतलब होता है ग्रुप ऑफ जजेज, जूरी मतलब क्या होता है ग्रुप ऑफ जजेज। तो जूरी आपको लगेगा कि बहुत जूरी में बहुत सारे जज होते हैं, प्लूरल है, नहीं, ये एक प्रकार से क्या है कलेक्टिव वर्ड है, ग्रुप है। तो ग्रुप है तो एक ही को डिनोट कर रहा है, ये सिंगुलर हुआ, ये सिंगुलर सब्जेक्ट हुआ तो सिंगुलर verb की रिक्वायरमेंट करेगा। तो पहला वाला आपका सही आंसर है, फर्स्ट वाला आपका क्या है राइट आंसर है। तो मेरे को लगता है मेरे सीट में थोड़ा सा कुछ गड़बड़ी हो गया है, सारे ऑप्शन ए ही आ रहे हैं। ठीक है, चलो कोई बात नहीं, आपको भी आगे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब कह रहे हैं select the sentences with the incorrect, ये आपको इस बार इनकरेक्ट बताना है जो गलत है। The group of tourist is, देखिए अगर ग्रुप लग जाए ना, क्या लग जाए ग्रुप लग जाए, तो आपको सीधे सीधे क्या यूज करना है सिंगुलर, है ना, तो सिंगुलर यहाँ पर लगा ऐसा ही है। फिर कह रहे हैं द कलेक्शन ऑफ स्टैम्प्स, देखिए द कलेक्शन ऑफ स्टैम्प्स लगा है तो यहाँ पर प्लूरल नहीं होना चाहिए था, सिंगुलर होना चाहिए था, हैज बीन होना चाहिए था। तो यही आपका क्या है करेक्ट आंसर है, मतलब इनकरेक्ट है, तो इनकरेक्ट हुआ तो यही ऑप्शन हमारा सही हो गया ऑप्शन नंबर बी। तो आगे बढ़ते हैं फटाक से, ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, करें fill in the blanks with the correct verb form. आपको क्या बताना है, करेक्ट बताना है, correct. One of the boys, तो कह रहे हैं देखो यहाँ पर बॉयज से प्लूरल है, पर आपने ध्यान रखना अगर वन ऑफ दी लग गया, वन ऑफ जैसा कुछ लग गया तो ये सिंगुलर verb को रिक्वायर्ड करता है। ये किसको रिक्वायर्ड करता है, सिंगुलर verb को रिक्वायर्ड करता है। तो आर नहीं होगा, वर नहीं होगा, हैव भी नहीं होगा, वाज हो जाएगा। वाज यहाँ पर right answer option number A, was यहाँ पर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो आगे बढ़ते हैं, कह रहे choose the correct verb form to complete the sentences, either Mary or her sister. देखिए अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया है, अगर ईदर और नीदर नॉर का केस आ जाता है तो उस केस में हम पहले वाले सब्जेक्ट को देखते हैं। जैसे यहाँ पर ये मैरी है और हर सिस्टर्स है, तो ये तो प्लूरल सब्जेक्ट है आपका, लेकिन ये सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो हम पहले वाले के अकॉर्डिंग देखते हैं। अब पहले वाले के अकॉर्डिंग यहाँ पर सिंगुलर verb फिल करेंगे, तो आर होगा नहीं, वर होगा नहीं, हैव होगा नहीं, इज हो जाएगा। तो इज आपका option number A right answer है इस क्वेश्चन का। आगे बढ़ते हैं, कह रहे हैं कि which sentences demonstrate correct subject verb agreement. Correct बताने हैं आपको। देखिए गोइंग तक तो ठीक है, यहाँ तक कोई कमी नहीं है और यहाँ तक भी कोई कमी नहीं है। अब बस आपको बीच वाले को देखना है कि इज लगेगा, आर लगेगा, वाज लगेगा, वर लगेगा। ऐसी चीज़ों पर ध्यान रखना अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए। देखो माई फैमिली, अगर माई फैमिली आता है तो उस केस में आप क्या करेंगे? माई फैमिली सिंगुलर होता है, प्लूरल होता है। तो देखिए सीधी सीधी सी बात है, फैमिली एक प्रकार से कलेक्टिव नाउन है, तो यहाँ पर ये सिंगुलर verb की रिक्वायरमेंट करता है। आर होगा नहीं, वर होगा नहीं। अब बात करते हैं वाज और इज की, तो वाज हो सकता है या इज हो सकता है। तो यहाँ पर देखो नेक्स्ट वीक, नेक्स्ट वीक नहीं, अगर लास्ट वगैरह आया होता तो वाज होता। नेक्स्ट वीक में सिर्फ ये सही हो जाएगा फर्स्ट नंबर, नेक्स्ट वीक है ना, नेक्स्ट वीक में आपकी फैमिली जो है वेकेशन पे जा रही है, तो ये प्रेजेंट में बन जाएगा और option number A correct answer हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, कह रहे हैं identify each of the correct, identify the sentences with correct subject verb agreement, each of the book. अब देखो मैंने कई बार बताया है ईच हमेशा जो है सिंगुलर verb की रिक्वायरमेंट करता है, ठीक है। ईच जो होता है वो किसकी रिक्वायरमेंट करता है, सिंगुलर की। तो देखो यहाँ पर आर होगा नहीं, हैव होगा नहीं, वर होगा नहीं, ये रिक्वायरमेंट करेगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखो अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लो और वीडियो को लाइक शेयर करके दोस्तों को भी शेयर कर दो, और आपको ऐसे ही कंटेंट हमारे वीडियोज पर मिलते रहेंगे। चलो आगे बढ़ते हैं। लास्ट में ज़रूर बताना है कि आपके कितने आंसर करेक्ट हुए। तो यहाँ पर जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलो ठीक है, कम से कम मैंने थोड़ी देर पहले सोचा था कि ऑप्शन ऑप्शन ए ए सबके सही होंगे, पर ऐसा नहीं है। आप सावधानी पूर्वक करना, नहीं तो आपको लगेगा ए ए ए है तो सब गलत भी हो सकता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 18। करें select the sentence with incorrect subject verb agreement, none of the food are left. देखो सब में आपको क्या देखना है, verb देखना है एक प्रकार से कि verb जो है आ, उसके साथ एग्री कर रहा है कि नहीं सब्जेक्ट के साथ। तो अगर हम पहले वाले में देखें none of the food are left, तो देखिए फूड यहाँ पर सिंगुलर और नन जनरली क्या रिक्वायर्ड करता है, नन जनरली रिक्वायर्ड करता है Plural verb. None generally क्या रिक्वायर करता है? प्लूरल verb. तो आपके लगेगा फूड यहाँ पर सिंगुलर है, ये तो गलत हो गया, पर ऐसा नहीं है। अभी देखो नन ऑफ द फूड, यहाँ पर इज लगा है, आपको लग रहा होगा कि बी सही है। फिर यहाँ पर देखो प्लूरल लगा हुआ तो आपको लगेगा हाँ ये भी सही है। फिर ये जो है प्लूरल लगा, फिर आपको लग रहा होगा ये गलत है, पर ऐसा कुछ नहीं है। नन जो होता है वो क्या करता है? प्लूरल verb को जनरली रिक्वायर्ड करता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। नन क्या करता है? जनरली प्लूरल verb को रिक्वायर करता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका ए सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, करें every students in the class dash to participate. Every का केस अगर आ जाता है तो एवरी में आपको किस चीज़ की रिक्वायरमेंट होती है? एवरी में सिंगुलर हो जाता है और सिंगुलर verb की रिक्वायरमेंट होती है। ठीक है, एवरी में क्या हो जाता है? सिंगुलर हो जाता है और सिंगुलर verb की रिक्वायरमेंट होती है। तो देखिए सबसे पहले तो आर को हटा दीजिए और वांट को हटा दीजिए। वांट प्लूरल है, सिंगुलर नहीं है। तो या तो फिर अब आपका ये हो सकता है या तो फिर आपका ये हो सकता है, है ना। Every students in the class class dash to participate, तो यहाँ पर जो हो जाएगा ये हो जाएगा वांट्स टू पार्टिसिपेट। अप्रोप्रिएट ये है, देखो आपको डी भी लग रहा है बी भी लग रहा है, तो ऐसे केस में जो मोस्ट अप्रोप्रिएट होता है आपको वो चुनना होता है। बी अप्रोप्रिएट है, बी ज़्यादा सही है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं लास्ट क्वेश्चन की तरफ, और लास्ट क्वेश्चन ये आपको मैं देता हूँ अपने तरफ से करने के लिए। देखो यहाँ पर ट्वेंटी क्वेश्चन हैं, आप बताओ कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए। ठीक है, वीडियो को लाइक शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना। चूज द करेक्ट, करेक्ट बताने हमको द नंबर ऑफ एक्सीडेंट्स। देखिए मैंने आपको बताया द वैरायटी या फिर द नंबर ऑफ के केस में क्या होता है कि अगर नंबर ऑफ लिखा है तो ये सिंगुलर मांगता है, अगर नंबर ऑफ लिखा है तो क्या मांगता है? सिंगुलर verb मांगता है। तो नंबर ऑफ के केस में आर सिंगुलर है नहीं, वर सिंगुलर है नहीं, हैव सिंगुलर है नहीं, इज सिंगुलर है, तो ये answer number option number A सही हो जाएगा, इज। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, इज। तो ये रहा आपका लास्ट आंसर। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।